एक basic common sense basic common sense paper कहाँ से बना?
हम्म हम्म। पेपर कहाँ से आया जिसके चलते ये सारा कुछ जो पढ़ के जो वोक बन गई है जनता, वो भी तो साइंस की ही देन है।
हाँ। जो एक लिबरल तबका है वो साइंस को कितना डिस करता है, इतना पढ़ा लिखा होने के बावजूद भी वो इस इस, इस तरीके की बातें करता है।
ये इग्नोरेंस है या ईगो की प्रॉब्लम है?
Hello and welcome to another episode of The Fourth Dimension. We are having a lot of fun recording this and today we are going to talk about, मतलब इस एपिसोड में हम बात करना चाहेंगे कि जो एक लिबरल तबका है हिंदुस्तान के अंदर वो साइंस को कितना डिस करता है, इतना पढ़ा लिखा होने के बावजूद भी वो इस इस, इस तरीके की बातें करता है कि साइंस जो है उसने बॉम्ब दिया है, साइंस जो है मेल गेज है, साइंस जो है एंटी ह्यूमन है, एंड ऑल दिस वाइल वो साइंस की सारी चीज़ें यूज़ करते रहते हैं, मतलब अपना ट्वीट, फेसबुक, सब कुछ वो साइंस की बदौलत करते रहते हैं, लेकिन साइंस को डिस करना नहीं छोड़ते हैं। तो मेरे साथ अगेन डॉक्टर वत्सा हैं, अविरल वत्सा।
हेलो,
तो डॉक्टर साहब, आपका पाला पड़ा है किसी ऐसे लिबरल से जिसने
मेरा कुछ इतना नहीं पड़ा, आप बताएं मुझे। I am very curious, very interested to know कि ऐसा ऐसा क्या बोला जाता है लिबरल्स की तरफ से या ऐसे लोगों की तरफ से जो वैसे पढ़े लिखे हैं लेकिन साइंस के बारे में ऐसा बोलते हैं।
पढ़े लिखे सर, अच्छे खासे पढ़े लिखे, M A, M Phil, liberal universities से और लिबरल थॉट्स, लिबरल पढ़ाई करी है उन्होंने, मतलब लिटरेचर पढ़ा है या हिस्ट्री में पीएचडी वगैरह करे हुए हैं,
हम्म। अच्छा।
लेकिन साइंस की अंडरस्टैंडिंग उनको नहीं है। मतलब सबसे बड़ी, मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, रिचर्ड फेनमैन ने फेनमैन लेक्चर्स में
हम्म। हम्म।
एक इंसिडेंट बयान किया है, मतलब उसने किस तरीके से कैलटेक में पढ़ाया था कि इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी के बारे में, और उसको उसने ऐसे बयान किया, उसने एग्जाम्पल दिया कि एक एक औरत जो है ना गाड़ी चला रही थी और 80 माइल्स पर आवर की स्पीड पे कुछ ऐसे करके उसको पुलिस ने रोक लिया कि बोला कि स्पीड लिमिट 60 माइल्स है और आप 80 पे चल रहे हो, तो 80 माइल्स एन आवर पे आप चल रहे हो तो आपका मतलब टिकट वगैरह जो लगेगा।
हम्म हम्म। हम्म। अच्छा। अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म।
उसने बोला 80 माइल्स एन आवर का मतलब क्या होता है, मतलब मैं तो अभी 15 मिनट ही तो हुए मेरे को चले हुए, एन आवर का क्या मतलब है?
अच्छा।
तो basically the cop was trying to explain कि इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी क्या होती है, ठीक है, उस इंस्टेंट में।
हम्म हम्म।
अब uh, वो incident in terms of explaining instantaneous velocity बहुत बेहतरीन तरीके से उसने समझाई।
हम्म।
मैंने यही इंसिडेंट ना एक बार ना सोशल मीडिया पे डाल दिया, मैंने कहा द ब्यूटी ऑफ साइंस।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म।
तो एक महिला आ गई कि यार this is how science treats women और उनको बेवकूफ़ दिखाया जाता है, उनको ये दिखाया, मैं है।
हम्म।
तो फाइनमैन के ऊपर भी ये इल्ज़ाम लगे कि सेक्सिस्ट पिग बोल दिया उसको।
अच्छा। अच्छा।
उसमें उसमें एक कॉन्फ्रेंस में फाइनमैन गया तो वहाँ पे मतलब महिलाएं बैनर लेके खड़ी हुई थी, फाइनमैन द सेक्सिस्ट पिग।
अच्छा।
और तो वो गया वो कॉन्फ्रेंस में कि इस इंसिडेंट के
और वो इसी बेस पे था जो ये वाली एग्जांपल थे, इसी इंसिडेंट के बेस पे उसको ये बोला गया सेक्सिस्ट पे।
सेक्सिस्ट पिग बोला गया कि औरतों को बेवकूफ़ दिखा रहा है।
अच्छा, ओके।
तो उसने जाके जब कॉन्फ्रेंस में जो बोलने लगा तो उसने बोला कि जो लोग ये बोल रहे हैं कि सेक्सिस्ट पिग, उनको पता है वो पुलिस जो थी, शी वाज अ वुमन,
हाँ हाँ, मैं वही पूछने वाला था, मेरे दिमाग में यही था कि जो पुलिस था कि थी।
हाँ थी, हाँ कि वो शी वाज, और वैसे भी कॉन्कॉक्टेड इंसिडेंट है, मतलब हुआ थोड़े उस, हाँ उसने उसने वो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी का कॉन्सेप्ट समझाने की कोशिश करी थी।
हाँ हाँ, नहीं वैसे तो कोई भी हो था या थी होती, पुलिस डजेंट मैटर। हाँ हाँ।
अब उसमें वो जेंडर लेके आ गए, ठीक है।
हम्म हम्म
इन लोगों से मेरे को समझ में नहीं आता है कि मतलब जब ये बहस कर रहे होते हैं तो और इस तरह की बकवास कर रहे होते हैं तो मैं इनसे पूछता हूँ यार आपने साइंस पढ़ी है, science is not about gender और anything, science is about the laws of the nature.
हम्म।
आप कैसे उनको समझा सको, और बाकी gender and everything is a sociological
नहीं, जो जेंडर बेस्ड भी चीज़ें हैं वो एक्सप्लिसिटली साइंस बताती है कि फीमेल्स के साथ जेंडर बेस्ड ये चीज़ें हैं, मेल्स के साथ ये होता है, या दूसरे दूसरे जेंडर्स के साथ भी अब जो बात होनी है।
science बताती है ये होता है। लेकिन आप आप ही बताओ ना मेरे को कि अगर कोई पढ़ा लिखा इंसान ये बोलने कि साइंस ने बम बॉम्ब बनाया है, साइंस ने बनाया है,
हम्म हम्म। नहीं वो तो टेक्नोलॉजी आती है, बंदों ने अपने हमने बनाया, वो तो बनाया। हाँ, अगर कोई ये कह दे कि मेल ने बनाया, वो फिर भी समझ में आएगा मुझे, समझ में आती है बात कि वो थॉट प्रोसेस वो सारा कुछ जो चलता है।
इंसानों ने बनाया ना, हाँ समझ में आती है बात ना।
हाँ
नहीं ये तो सच बात है कि दुनिया में जितनी गंद मर्दों ने मचा रखी है उतनी तो किस, किसी और स्पीशीज ने मचाई नहीं है।
हाँ, बहुत, हाँ हाँ,
लेकिन साइंस ने कैसे कि एटम बॉम्ब साइंस ने दिया? नो, साइंस ने हमें बताया कि एटम को अगर आप ब्रेक करते हो तो आप उसका, उसका क्या कर सकते हो।
एनर्जी, हाँ, हम्म हम्म,
अब उसका करना क्या ये तो हम डिसाइड कर रहे हैं ना।
बिल्कुल बिल्कुल,
वो जो मतलब एक ही चाबी, चाइनीज प्रोवर्ब है कि आ, हर इंसान को आ, स्वर्ग का दरवाजा खोलने की चाबी दी गई होती है, लेकिन वही चाबी जो है नर्क का दरवाजा भी खोलती है।
हाँ,
And I don't understand like आप you are taking all the advantages that science provides, हैं सारे गैजेट्स और टेक्नोलॉजी एंड एवरीथिंग।
हम्म हम्म। ये जो आपने बताई हैं, जो ये स्टडीज़ कर रहे होंगे, आई मैं अज्यूम ही प्रज्यूम ही कर रहा हूँ कि वो लिटरेचर, हिस्ट्री, ये सब कुछ पढ़ा होगा उन्होंने।
हम्म हम्म
अब उनको कोई ये बताए कि उन तक ये सारी इन्फॉर्मेशन पहुंची कैसे?
हाँ
ये जो पढ़ रहे हैं, जो किताबें भी पढ़ रहे हैं, किताब जो छपनी शुरू हुई वो कहाँ से शुरू हुई है?
हाँ, और अपनी अपनी ईमेल ईमेल जो थीसिस जो ईमेल करते हैं और जो अपने सेल फोन पे यूज करते हैं, इंटरनेट वगैरह वगैरह वगैरह, आई मीन
साइंस की देन है वो। वो तो हाँ, वो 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 तो नई चीज़ें हैं, वो तो अभी की है ना। अरे पेपर कहाँ से आ गया?
हाँ हाँ, पेपर कहाँ से बना?
पेपर कहाँ से आया जिसके चलते ये सारा कुछ जो पढ़ के जो वोक बन गई है जनता, वो भी तो साइंस की ही देन है।
हाँ,
सुबह सांस लेने से पहले टूथपेस्ट से शुरू हो जाती है बात, अलार्म बजने से शुरू हो जाती है बात, और रात के सोने के पहले जो फ़ोन पे सारे टिक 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 करके हम कर रहे होते हैं, उसके बिना, साइंस के बिना कैसे चलेगा उनका?
बिल्कुल बिल्कुल। और यही लोग, मैं जब इनको कोई मेडिकल इमरजेंसी होती है, कोई बीमार हो जाता है तो सीधा जाते हैं डॉक्टर्स के पास, हैं भैया तो कीट्स के पास चले जाओ,
डॉक्टर, हाँ। किड्स का, हाँ, उसको भी, उसको क्या बोलते हैं, उसको याद करके कुछ पोएम वोएम पढ़ाई जानी चाहिए।
वो हाँ वहाँ वहाँ चले जाओ ना आप, जा के अपने अपने सर्वाइवल के लिए, अपने इलाज के लिए वहाँ। I am just saying कि थोड़ा तो साइंस को जब आप इतना इस्तेमाल कर रहे, थोड़ा तो क्रेडिट दो उसको यार, और समझो ना उसको, पढ़ो ना थोड़ा सा कि, और मतलब किसी से पूछने चले जाओ तो किसी को न्यूटन के लॉ ऑफ मोशन नहीं मालूम है, जो सबसे बेसिक चीज है ना।
हम्म। हाँ, हम्म।
अगर आप साइंस साइंस में आप पढ़ना शुरू करते हो तो सबसे पहले आप लॉज ऑफ मोशन पढ़ते हो ना, वो भी मालूम नहीं है आपको।
हम्म। बिल्कुल।
यहाँ तक कि कि साइंटिस्ट जो होता है वो किसी भी खूबसूरत चीज को देखता है तो उसकी खूबसूरती खत्म कर देता है, कि वो उसको एनालाइज करता है और कि ये रंग ऐसा क्यों आ रहा है, ये पैटर्न में क्या वो है, फलाना है, ढिमका है।
कैसे
कैसे कोई एनालिसिस खत्म कर सकता है और बढ़ती है ना,
खूबसूरती खत्म करेगा वो तो और बढ़ती है खूब। अगर आप उसको एनालाइज नहीं करते तब तो आप भक्ति करते हो, पूजा करने शुरू हो जाते हो ना फिर तो उसका तो।
तो फिर तो आप मतलब पागल हो फिर। वो, वो इसमें भी मुझे फाइनमैन का एक और किस्सा याद आ गया। वो अपने एक आर्टिस्ट दोस्त के साथ जो ना गार्डन में था, तो और वो आर्टिस्ट बोलता है कि कितना खूबसूरत फूल है ये, और जो साइंटिस्ट हैं इस फूल की खूबसूरती जो है ना ख़त्म कर देगा इसको एनालाइज करके।
अच्छा अच्छा। हम्म। हम्म। अच्छा।
तो फाइनमैन ने बोला फाइनमैन ने बोला कैसे भैया कि मुझे पता है ये रंग जो है क्यों ऐसा निखर रहा है, क्यों ये फूल जो है अंदर से इनके इलेक्ट्रॉन्स की आपस में क्या इंटरेक्शन हो रही है, और फूल क्यों इतना अट्रैक्टिव है ये मधुमक्खियों के लिए और इन सब चीज़ों के लिए, कि ये तो ब्यूटी को एनहेंस कर दिया साइंटिस्ट ने
हम्म हम्म। हाँ, ये तो चार लेवल और बढ़ा दिया उसको तो।
और और बढ़ा दिया उसने।
हाँ, जिसको नहीं समझना मत समझो।
And I am so, I get so pissed off with people who are educated, who have gotten opportunity to study, especially liberal arts, and the way they diss science is, मतलब, uh, it leaves a bad taste in my mouth.
hmm. hmm. Is it के मैं तो मैं सोच रहा हूँ कि इसके पीछे कारण क्या होगा कि मतलब उनको कुछ ईगो के इश्यूज होते हैं या कूल लगना होता है या जो ये उनका स्टैंड है, I think किसी ना किसी लेवल पर उनको पता तो होगा कि वो आ, गलत कर रहे हैं, लेकिन फिर भी करे जा रहे हैं, तो क्या हो सकता है कि what what could be the reason behind them?
नहीं, मुझे नहीं लगता उन्हें पता है। मुझे लगता है कि इस दुनिया में ना सबसे कम एफर्ट ना लोग साइंस को जानने में लगाते हैं,
हम्म। हाँ, वो देखिए एफर्ट तो लगेगी।
सबसे कम।
वी हैव सीन के जो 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 अपना ब्रेन है ना, वो आलसी होना चाहता है बाय डिफ़ॉल्ट, तो एफर्ट करनी पड़ती है उसको सिखाने के लिए, समझने के लिए, करने के लिए, तभी हम आगे बढ़ते हैं। वो आपकी बात सही है।
सर बात तो ये है ना कि जब आप इतना M A, M Phil, P H D वगैरह कर रहे हो तो आप दिमाग तो लगा ही रहे हो ना, है ना, आप इत, इतने एफर्ट मार रहे हो ना, और फिर उसके बाद आपकी जो इतनी स्ट्रॉन्ग ओपिनियन अगेंस्ट साइंस है, वाइल एट मेरे को तो एक सिंपल सी बात ये ये समझा दे कोई कि इतना बेईमान कोई कैसे हो सकता है कि while taking advantage of everything that science has provided, उसके बावजूद साइंस को ही डिस करना, ये तो बेईमानी है ना।
होपफुली यस। हम्म। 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 नहीं आई थिंक सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है मेरे हिसाब से कि जो साइंस को डिफेंड किया जिसको जो होता है ना एग्रेसिवली प्रमोट करने वाली जो है ना वो कम्युनिटीज ही नहीं है।
हम्म।
आप किसी और चीज को डिफेंड करने वाले लोग हजारों मिल जाएंगे।
ये आपकी बात बिल्कुल ठीक है, लेकिन कि साइंस को प्रमोट करने वाली बात ही नहीं।
हम्म
मैं मेरी शिकायत सिर्फ इतनी सी है कि इतना एजुकेटेड होने के बावजूद भी आप इतने ज़्यादा बेवकूफ़ी की बातें कैसे कर सकते हो?
हम्म हम्म
देखो, मैं कोई अच्छे स्कूलों में नहीं गया, अच्छी यूनिवर्सिटीज़ में नहीं पढ़ा, और मेरी एजुकेशन कोई ऐसी नहीं है कि जिसको मैं जाके कहीं भी फ्लॉन्ट कर सकूं।
अरे फ्रेडमैन की बातें आप करते हैं तो एजुकेशन अच्छी होगी।
नहीं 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 नहीं, बहुत ही बुरी एजुकेशन है, खुद पढ़ी है।
आपने खुद तो पढ़ी होगा। नहीं पढ़ाई तो करी है ना फिर बस फिर दैट इज इम्पोर्टेंट.
तो ये लोगों को क्या क्या रोक रहा है कि ये भी आप ओपिनियन रखें साइंस के ऊपर, ठीक है, साइंस को देने का फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन अगर आप बिना आ, कोई लॉ ऑफ नेचर जाने उस सब का इस्तेमाल करते हुए, उस सब का फ़ायदा उठाते हुए और फिर साइंस को ही डिस करोगे ना, तो मैं मतलब धज्जियाँ उड़ा दूंगा।
हाँ एक बात बताइए, जब ये वाला किस्सा हुआ आपके साथ है ना, किसी ने आपको ये सब बातें की तो आपने रिटेलिएट किया होगा है ना?
हम्म हाँ बिल्कुल, हाँ
कितने लोग करते होंगे ऐसा रिटेलिएट?
करेगा तो वही नहीं जिसको पता होगा।
एग्जैक्टली। तो पंगा यही है अपनी सोसाइटी का कि रिटेलिएट करने वाले नहीं है, उनको चेक करने वाला नहीं है कोई।
आप ये आप ये देखो ना डॉक्टर साहब कि मैं कोई मतलब आ, मेरी मेरी जो साइंस की जो नॉलेज है वो कॉमन सेंस ही तो है। मतलब मैंने कोई पीएचडी नहीं करी हुई है फिजिक्स में या मैथमेटिक्स में, ना मैंने कोई रिसर्च करी है, ना मैंने कोई न्यूक्लियर फिजिसिस्ट में कुछ, बस मैंने पढ़ा ही है जितना एक मैं पढ़ सकता हूँ अपनी आम ज़िंदगी में।
हम्म हम्म हम्म
तो मैंने मैंने कोई उसको काउंटर, मैं एक काउंटर ऐसे भी नहीं किया मैंने कि यार कि मैं कोई बहुत बड़ा पीएचडी साइंटिस्ट हूँ। एक basic common sense, basic common sense.
हम्म हम्म
एक वो जिनकी मैं बात बता रहा हूँ वो मेरे को बोल रही कि मैं अभी बॉम्बे गई अपना रिसर्च पेपर देने के लिए, कुछ कुछ तो ऐसा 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 था, और साइंस को गाली बकरी।
हम्म
मैंने कैसे गए थे आप बॉम्बे? कहती फ्लाइट से गई थी।
हम्म
मैंने कहा रिसर्च पेपर कहाँ लिखा था? कहते लैपटॉप पे था।
हम्म
और मैंने कहा प्रेजेंट कैसे किया? कि प्रोजेक्शन था।
हम्म
तो मैंने कहा ये फ्लाइट, लैपटॉप, प्रोजेक्शन, ये तीनों चीज़ें आपको किसने दी हैं? एंड she, I mean मतलब इतनी बेवकूफ़ी की बात बोलती कि I would rather go back to a world when there is no electricity.
अच्छा, सो मच।
हाँ
ये नॉस्टैल्जिया था कि बेवकूफ़ी थी?
सर, बेवकूफ़ी है ना, इलेक्ट्रिसिटी की वजह से कितने लोगों को कितनी कम मेहनत करनी पड़ रही है, वरना साइंस ने इंसान को एलिवेट किया है, इंटेलेक्चुअली एलिवेट किया है और उसकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में एलिवेट किया है।
हम्म बिग
और आप सोशल साइंटिस्ट कहते हो अपने आप को, और उसके बाद आप इस तरह की वाहियात बातें करते हो। आ, मेरी नज़र में तो टुकड़े टुकड़े गैंग ये हैं।
बहुत बहुत बड़े लेवल पे अगर हम साइंस को ऐसे इवॉल्व ना होती तो जो पुरानी मिथ्स, उस एक मिथ ऐसी थी कि ये सूरज और दिन और रात नहीं होंगे अगर हम ह्यूमन सेक्रीफाइस नहीं करेंगे।
हाँ।
ये मैं ये मैं साउथ अमेरिका की मिथ की बात कर रहा हूँ, जो वहाँ पे वो रहते थे ओरिजिनल लोग, इंडिजिनस लोग, तो वो ह्यूमन बीइंग्स को डेली सेक कैसे सेक्रीफाइस करते थे, वो जो जो जिसको क्रिमिनल डिक्लेयर कर दिया ऐसों को पकड़ के लाते थे, पांच प्रीस्ट वहां बैठते थे, चार पकड़ते थे, एक लाइव उसका दिल निकालता था, जब वो धड़क रहा होता था फिर वो सूरज की तरफ करते थे, भाई कल फिर आ जाना।
करेक्ट। हम्म।
अगर साइंस हमें ये ना बताती कि भाई सूरज कहीं नहीं जाने वाला, आप चाहे ना भी सेक्रीफाइस करो अगले दिन फिर आ जाएगा, तब तक अब तक यही चल रहा होता।
हम्म हम्म। तो यही यही बात तो आप मतलब you know I I can understand that is somebody who is not who's not educated, who's not who has not gotten opportunity to go to uh, universities and जिसकी सोच भी थोड़ी सी मतलब रिलीजियस है, और ये लोग रिलीजियस भी नहीं है, मैं इनकी बात कर रहा हूँ।
नहीं, मैं वही ये इसीलिए मैंने पहले पूछा कि ये इग्नोरेंस है या ईगो की प्रॉब्लम है बेसिकली, या वैसे कूल लगना है।
नहीं नहीं सर, ये ये इग्नोरेंस है, ये इग्नोरेंस है and this is these are the people who will refuse to make an effort to understand science. कितना मुश्किल है साइंस पढ़ना सर, एनसीईआरटी किताब पढ़ लो अगर आप।
हाँ बिल्कुल, मैं इसीलिए पूछ रहा हूँ। देखिए जो इग्नोरेंस है ना, if you know you are ignorant you will make efforts to get rid of it, है ना।
हम्म। हाँ, और दूस, और दूसरा ये है कि सोचोगे कि नहीं भाई हमें तो साइंस स्कूल नहीं है।
हाँ बस वही मैं कह रहा हूँ कि अगर कूल बनना है और अपनी ईगो लेके आनी है कि मैं नहीं करनी साइंस के बारे में, देन तो उसका कोई इलाज नहीं है।
And, and as far as I know, in my life, science perhaps is the coolest thing that I have come across.
मैं सर मुझे हाँ।
ठंड लगती है तो फिर कपड़े गर्म पहनने, सर्दी लगती है तो एसी चलता है, ठीक है, गाड़ियों में जाके यहाँ से वहां जाना है, ठीक है, और आजकल तो डेटिंग ऐप्स पे लड़के लड़की मिलते हैं, ठीक है, लेकिन क्या बोलना वहां पे साइंस ब्यूटी निकाल लेती है चीजों से।
हम्म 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 अ, मैं अगर आपको थोड़ा सा अपना बताऊं ना, अगर मेरी बैकग्राउंड में बताऊं कि मैंने क्लिनिक्स में काम किया, साइंस में काम किया। जो मैं साइंस में काम करता था सबसे ब्यूटीफुल चीज़ ये होती थी कि रोज़ सुबह उठ के जब जाना है ना काम पे, you have to think about something new, क्योंकि जो पहले हो गया ना, आ, जब मैं रिसर्च में था तो मैंने पीएचडी की है, तो मैंने बोन सेल्स वगैरह पे काम किया है, तो मैंने स्टेम सेल्स इन सब ऐसे काम किए हैं।
व्हाट do you mean science पे काम किया बताओ?
मैंने एक तकरीबन 10-15 साल मैंने साइंस में बिताए हैं।
ठीक,
Was not in clinics then, patient नहीं देख रहा था, सिर्फ रिसर्च कर रहा था, हार्ड को प्रॉपर रिसर्च। उसका मेरा सबसे ब्यूटीफुल चीज़ मुझे यही लगती थी कि जब आप सुबह काम पे जा रहे हो तो आपको नई चीज़ ही सोचनी है।
हम्म हम्म
जो हो चुका है ना साइंस उसको कुछ कर, वो तो हो गया, that is not a step forward.
हो गया, हाँ, हम्म
तो इससे जो बड़ी चीज़ है आपकी ब्यूटी की जो मैं बात करूं, और जब आपने कोई नई चीज़ बना दी, दुनिया के सामने पेश कर दी, एविडेंस पेश कर दिया, सीनियर साइंटिस्ट चार पांच ने उस एविडेंस को प्रमाण कर दिया कि yes this is part of science, उससे बड़ा तो आपको फीलिंग ही नहीं आती।
बिल्कुल।
मैंने सर्जरीज भी करी हैं लाइफ में, वो भी बहुत सेटिस्फाइंग लगती हैं, लेकिन ये जो है दिस टोटली डिफरेंट। तो जो जो जो, जो साइंस है इसकी जो जैसा आपने कहा जो ब्यूटी जो ये लेके आती है, हर चीज में लेके आती है, वो तो अनपैरेलल्ड है।
एब्सोल्युटली। और कोई मतलब मतलब फ्रस्ट्रेशन क्या होती है सर, मैं आपको बताऊं कि आ, आजकल स्पेशली India में आजकल आपको देखा है, आपको पता है जमात इकट्ठी हो गई जो कि अनसाइंटिफिक है, जो मतलब गोबर भी खाते हैं और सामने आपने उस दिन बोला भी था डॉक्टर एमडी था वो कोई जो गोबर खा रहा था, ठीक है, उन लोगों से तो पता है कि इनकी तो इनसे तो क्या ही बात करें, लेकिन ये जो तबका है जो अदरवाइज बहुत ही लिबरल है, बहुत ही प्रोग्रेसिव है, बहुत ही ज़्यादा क्या कहते हैं, मतलब वो तो वर्ड मैं यूज़ नहीं करना चाहता आ, क्योंकि वो वोकिज्म इज, हाँ वो वो की है, चलो ठीक है,
हाँ हाँ हम्म हम्म गोबर खाते हैं, हाँ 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 क्या एक्सपेक्ट करो। हम्म हम्म हम्म
उनका जो साइंस को लेकर एटीट्यूड है, मुझे लगता है कि यार मैं किसी गधे से बात कर रहा
अरे सर गधे को मत डेरोगेट प्लीज, गधा बहुत बढ़िया वो है, जानवर है, जानवर है सर, कितना मेहनती है वो तो।
हूँ। बड़े आदमी है, प्राइम मिनिस्टर भी है,
हाँ कोई भी हो सकता है, <laughs> कहाँ का ये नहीं बोला आपने, लेकिन हाँ प्राइम मिनिस्टर अक्सर गधे ही होते।
कहाँ का क्या पुलिस पकड़ के पीटेगी मेरे को, बोलेगी हमें नहीं पता कहाँ का।
अच्छा हाँ ये पुलिस तो समझदार है, पुलिस तो समझदार है।
हाँ उनको पुलिस पुलिस बोलेगी देखो देखो ये सरकार चोर है, मान लो अगर लिख दो आप, ठीक है,
हाँ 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 वो क्या था वो राहत राहत इंदौरी ने ऐसा कुछ शेर बोला था ना,
पता नहीं मतलब मुझे मुझे आप मुझे किसी ने बताया था इमरजेंसी में आ, किसी ने इमरजेंसी जब हुई थी India में तो लगाई थी इंदिरा गांधी ने, तो किसी ने लिख दिया ये सरकार चोर है, पुलिस ने पकड़ लिया आके, तो उसने बंदे ने बोला कि मैंने यही तो बोला ये सरकार चोर है, कौन सी सरकार है थोड़ी बोला, कहते हमें बेवकूफ समझ, हमें नहीं पता कौन सी सरकार चोर है।
कुछ था, हाँ एनीवे हाँ हाँ सरकार चोर है, ये थोड़ा बस वही बात है, वही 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 बात है ये।
हाँ तो so basically the thing is के जो भी ये लिबरल ब्रिगेड में ये जो आ,
यू मीन वैसे वो ह्यूमन राइट्स पे भी फाइट करेंगे, फेमिनिज्म पे फाइट करेंगे, राइट्स के लिए वैसे फाइट करेंगे, कास्टिज्म के अगेंस्ट फाइट करेंगे, लेकिन जब जब साइंस की बात आएगी तब उसके अगेंस्ट फाइट कर देंगे।
सब पे, हर चीज पे, हाँ तो वही इसकी बात आती है तो ना तो उन्हें पढ़ना है और उसके खिलाफ बोलना है।
हम्म
और आ, मुझे मुझे तो ये समझ में नहीं आता है कि इतनी नफरत है उनके जहन में साइंस को लेके वाइल यूजिंग इट, मतलब इससे बड़ी हिपोक्रेसी मैंने अपनी जिंदगी में नहीं देखी है।
हम्म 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 हम्म
अब इन लोगों का क्या इलाज करा जाए?
इलाज तो मैं वही कह रहा हूँ, पहले पता लगे ना कि बात क्या है। इग्नोरेंस है, ईगो है कि कोल इग्नोरेंस।
इग्नोरेंस, इग्नोरेंस। अब अब इन इन लोगों का इंटरव्यू अगर हमारे प्रयास जी लेने लग जाए तो फिर तो सीधा चाबी लगा देंगे उनको, हैं, कहने लग जाएंगे भैया गुजारा गुजारा कैसे चलता है और इतनी बकवास कैसे करते हो और ये, ये इस्तेमाल कैसे कर रहे हो साइंस को, फिर भी गाली बक रहे हो इसको, और फिर भी साइंस को गाली बक रहे हो और करे जा रहे हो।
हाँ करवाना चाहिए किसी को तो आपको। हाँ हम्म आईफोन पे लगे हो फिर भी साइंस को गाली बक रहे हो। हाँ हम्म
तो this this frustrates me a lot.
लेकिन this also scares me a lot अगर आप मुझसे पूछते हो ना, it is very scary.
Of course it is very scary. आप आप देखो आपके आसपास अपनी जिंदगी में कोई छोटा बच्चा कोई अगर होगा, अब मतलब अपना बेटा हुआ या बेटी होगी, आप उसको वही सिखाओगे जो मतलब जिसमें आप बिलीव करते हो, ठीक है।
हाँ हम्म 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 हम्म। जी बिल्कुल।
And I am scared of these people जो अपने आसपास के बच्चों को साइंस को डिस करना सिखाएंगे।
हाँ हाँ। और प्रॉब्लम ये है कि वो लोग खुद they come across as well educated, लोग समझेंगे इनको तो पता है क्या बोल रहे हैं।
Well educated, well educated liberal, they have the words, they have the language, और वो बोल के इन, इन बच्चों को मतलब क्या सिखाएंगे, अपने आसपास क्या प्रोपोगेट करेंगे।
हम्म
क्योंकि कुछ भी हो, आप ये देखो कि जितना भी इनजस्टिस इस दुनिया के अंदर है, चाहे कास्टिज्म है India में, आ, और अभी एंटी सेकुलर जो वर्ल्ड व्यू India India में चल रहा है, नफरत का सबका, ये सब अनसाइंटिफिक कॉन्सेप्ट्स हैं।
हम्म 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 हम्म। हाँ हाँ।
साइंस के नजरिए से देखा जाए तो साफ साफ बोल देगा भैया कोई भी कास्ट जो है ना सुपीरियर नहीं है, है?
नहीं है बिल्कुल
और कोई भी इंसान, कोई भी रिलीजन जो है वो सुपीरियर नहीं है, और तुम सब बराबर हो, तुम्हारा डीएनए आरएनए अगर आप चेक करो जाके तो सेम ही निकलेगा, ठीक है।
नहीं सेम ही निकलेगा बहुत कुछ। हाँ।
और ये लोग मतलब साइंस को ही डिस करते हैं।
हम्म और इनफैक्ट उल्टा होना चाहिए, they should use science as their ally.
As as an ally, science is perhaps the most secular thing,
Yeah, oh it is, it is secular और बॉर्डरलेस, ये नॉन डिस्क्रिमिनेटरी, ओनली एविडेंस बेस्ड।
लेकिन फिर भी इनकी बिल्कुल
वो तो ठीक है संजय साहब, लेकिन अगर हम देखें, अगर जैसे India का कॉन्टेक्स्ट लें हम, अब लोगों के पास टाइम नहीं है, मतलब बिजी हैं, अपनी लाइफ ही जी लें वही बहुत है, जैसे सिस्टम्स हैं। तो जब ऐसे लोग उनके सामने ऐसी ऐसी बातें करते हैं, साइंस को बिना बिना बेस के डिस करते हैं, तो हम लोग उनको पहचाने कैसे? How do how should they you know like
I am I am very scared of these people actually.
hmm hmm
तो uh, मेरा तो सिंपल सा, जब ये साइंस को डिस करना शुरू करते हैं ना, गाली बकना शुरू करते हैं, तो मैं सिंपल से पूछता हूँ कि please tell me what was the last book you read on science, और मुझे न्यूटन के लॉज ऑफ मोशन, तीन लॉज जो हैं वो बता दो।
hmm आपने तो बहुत बड़ी बात पूछ ली वैसे। अगर आप लोगों को पूछें कि भैया डे और नाइट कैसे होता है, सीज़न कैसे होते हैं, मैं गारंटी से कहता हूँ अगर 10 से 15% से ज़्यादा ने बता दिया, it won't be possible. और ये हमें बचपन में बताया जाता है, और इसी के इसी इसी इन्हीं चीज़ों के कारण सदियों से लोग पूजा और मतलब बलियां दे रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं।
हाँ,
वो हट, हमने वो बंद कर दिया, लेकिन हमें अभी भी नहीं पता ये सीजन हो
बलियां नचे बलिए।
बलियां बलियां <laughs> बलि देते हैं।
<laughs> नहीं नहीं, मतलब नहीं, अगर ये भी पूछ लो किसी ने कि आपने साइंस की आखिरी किताब कौन सी पढ़ी है, एक भी नहीं पढ़ी होती।
तो हाँ हाँ हाँ। हम्म और वैसे किताबें ही पढ़ते हैं वो।
वैसे किताबें पढ़ते हैं, दुनिया भर की किताबें, लिटरेचर पे, हिस्ट्री पे, फिलोसफी पे, सब पढ़ेंगे, एक साइंस की एक किताब नहीं पढ़ते हैं।
हाँ। और साइंस आजकल बहुत कॉमन लैंग्वेज में बहुत लिखी जाती है।
बहुत बहुत सर गूगल कर लो, कुछ भी चीज पे गूगल कर लो, अगर आपने उसके बारे में कुछ पढ़ा ही कुछ नहीं है और फिर भी उसके बारे में आपकी इतनी स्ट्रांग ओपिनियन होती है, तो मुझे लगता है कि यार ये बेईमानी है, ये हिपोक्रेसी है, ये इससे बड़ी जहालत कुछ नहीं है।
हाँ, गूगल कर लो। हाँ हाँ हम्म। उसी में एक और मैं चीज़ ऐड करना चाह रहा थी, लोगों को अगर पहचानना हो या बात करनी हो ऐसे लोगों से, तो एक क्वेश्चन पूछने की जो वैसे हमारे यहाँ पे आदत है नहीं लोगों को, लेकिन कोई भी फालतू, चाहे वो बाबा हो, चाहे वोक पीपल हो, चाहे साइंटिस्ट हो, कोई भी जब बात कर रहा है ना बड़ी बड़ी, people should just ask why, where, evidence, भाई बता तो दो कहाँ से तुम्हें पता चला।
हम्म।
सिंपल छोटी छोटी चीजें हैं। बचपन से हमें ये सिखाया जाता है कि भाई क्वेश्चन नहीं करना आपने, है ना, कि कोई एनकरेज नहीं करता, टीचर खड़ा होकर नहीं कहता कि मुझसे क्वेश्चन करो।
या। हम्म हम्म।
इसके लिए बहुत एक्टिव एनर्जी लगती है।
बल्कि बुरा मान जाता है ना लोग, मानते हैं हाँ।
बुरा मान जाते हैं कि डिसरिस्पेक्ट कर दी हमारे माँ बाप से कोई नहीं पूछता, बड़े भाई से कोई नहीं पूछता, कोई थोड़ा सा भी उम्र में दो साल बड़ा ना आप क्वेश्चन नहीं कर सकते उसको।
हम्म हम्म।
तो ये हमें हर लेवल से शुरू करनी पड़ेगी। और जब ऐसे
और यही अनसाइंटिफिक बात है ना कि सवाल ही नहीं पूछ, science is all about asking questions.
अगर हम सवाल ना पूछ रहे होते तो आज भी हम हम जंगलों में शिकार कर रहे होते हैं।
इवॉल्व ही नहीं होते, कर रहे होते, लकड़ियां काट रहे होते और फिर
अरे फार्मिंग भी नहीं शुरू होनी थी, बाकी तो छोड़ ही देते हम।
कुछ नहीं होता। और इतने सारे लोग हैं, ये इतने पढ़े लिखे लोग जिन इन्होंने इतना कुछ पढ़ा हुआ होता है, इतनी सारी किताबें पढ़ी होती हैं, लेकिन there is not even one book in their library which is about pure science. मतलब इस तरह की किताबें ज़रूर मिल जाएंगी कि रिचर्ड डॉकिंस की कोई मिल गई, हम तो जो
अरे डॉकिंस को पढ़ लेते तो कुछ बन भी जाता था उनका।
नहीं, मैं, मैं बेसिक लॉज की बात कर रहा हूँ, जैसे हम स्कूल में एनसीईआरटी किताबें पढ़ते थे ना, जिसमें मतलब थर्मोडायनेमिक्स है, जैसे फॉर एग्जांपल कि केओस जो है इंक्रीज ही होता रहता है, ठीक है, ये एंट्रोपी एंट्रोपी इंक्रीज होती रहती है हमेशा, ठीक है, time is the direction of increase of entropy.
हाँ हाँ हाँ। हम्म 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 एंट्रोपी एंड हाँ। हम्म हम्म Hmm.
Not one book. And and the story of science, the way um, it explains the, the world, it, it is so fascinating.
It make sense basically.
I have never come across anything more fascinating than, than this.
वो ये ये जो है ना, ये जो पैशन है साइंस को ऐसे प्रेजेंट करने का, ये पहले तो हमारे एजुकेशन सिस्टम में ही नहीं है।
जी बिल्कुल, बहुत गंदे तरीके से, बहुत गंदे तरीके से,
इतनी बोरिंग तरीके से साइंस पढ़ाई जाती है कि मतलब मैंने खुद मैंने खुद लेट स्टेजेस में जाके साइंस का जो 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 रियलिटी कह लो, जो ब्यूटी है ना साइंस की, वो देखनी शुरू करी है। और उससे इतनी, जैसा हम बात करें, इतनी चीजें बढ़िया तरीके से एक्सप्लेन होती हैं और डर कम होते जाते हैं।
बिल्कुल। मेरी तो सिर्फ फिजिक्स की टीचर स्कूल में ये कहती थी, फिजिक्स पढ़ाने वाली टीचर, कि भगवान की मर्जी के बिना पत्ता भी नहीं हिल सकता।
हाँ, ये ये डॉक्टर बोल देते हैं कि अब तो पूजा करो जी जाके, आप प्रेयर करो जी जाके आप।
हाँ
I don't know कि कहां से शुरू किया जाए कि भाई क्या इसमें यह भी हो सकता है कि सेल्फ कॉन्फिडेंस की कमी हो कि भाई जो आप स्किल्स लेके चले हो, जो ट्रेनिंग आपको ली है किसी भी तरह की, चाहे वो लिटरेचर पढ़ने वालों ने ली हो, हिस्ट्री पढ़ने वालों ने, उसी में स्ट्रेंथ नहीं है, कहीं तो कुछ होता होगा।
नहीं sir, this is something else sir, specially these people जो इतना अपॉर्चुनिटी मिलने के बाद, इतना एजुकेटेड होने के बावजूद भी they have no sense of regret के उन्होंने साइंस नहीं पढ़ी, बल्कि साइंस के लिए कंटेम्प्ट है,
हम्म हाँ, नहीं पढ़ी तो ठीक है, लेकिन कंटेम्प्ट वाली बात है, समथिंग डिफरेंट लेवल।
कंटेम्प्ट है साइंस के लिए।
हाँ हाँ
मतलब I don't, I don't
तो फिर उनसे अच्छे तो बाबे हैं, एटलीस्ट उनके कपड़ों से तो पहचान सकते हैं हम।
नहीं, बाबे तो क्वांटम वर्ड यूज कर देते हैं।
हाँ नहीं, लेकिन फिर भी बाबे को कपड़े से पहचान तो सकते हैं ना कि ये क्या बोलेंगे, इनको तो पहचान नहीं पाएंगे फिर।
हाँ और क्या, अभी मतलब बाबा तो अभी कुछ भी बोल दे, वो तो कुछ भी बोल दे, बस उसने क्वांटम वर्ड यूज करना है,
हाँ वो भी है, वही तो। हाँ, और एविडेंस बेस्ड। मेरे जो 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 बाबा में मैनेजर रखता हूँ वो एविडेंस बेस्ड पे जाते हैं।
एविडेंस बेस्ड है क्वांटम है। आप वो पतंजलि तो करता है काम, हर चीज में एविडेंस बेस्ड डाल देता है।
अरे हाँ, बस।
एंड, uh, डॉक्टर साहब, uh, we all have people in our life जो, uh, हमारी बात सुनते हैं या हमारे से इन्फ्लुएंस होते हैं।
हम्म
आई गेस कि ये हम सब पे एक फ़र्ज़ बनता है कि ये जो, uh, ये वाले जो फ्रॉड्स हैं ना, जो इतना पढ़ने लिखने के बाद जो साइंस को डिस करते हैं, इनको एक्सपोज करें और अपने बच्चों को
हम्म हम्म
साइंस की ट्रू वैल्यू समझाएं, ठीक है।
मोस्ट इंपॉर्टेंटली यस।
और ये इस तरह के फ्रॉड्स हम, आई एम प्रीटी श्योर कि हम सबकी लाइफ में आसपास बहुत सारे हैं, इनको एक्सपोज करना बहुत ज़रूरी है और इनसे, अ, इनको ये बताना बहुत ज़रूरी है कि तुम ये, ये भी एक किस्म का अंधविश्वास ही है ना कि हमने इतना पढ़ा लिखा है और साइंस जो है ना बॉम्ब बना के दे रही है, अंधविश्वास ही है ना।
हम्म हम्म सॉलिड, ये तो अंधविश्वास, सॉलिड वाला अंधविश्वास है।
तो बस इनसे, इनसे, इनसे दूर रहा जाए। दुनिया में, दुनिया के लिए लोग बहुत ही खतरनाक हैं और जहाँ तक हो सके आप हमारे इन्फ्लुएंस में जितने भी बच्चे हैं उनको ये बता दिया जाए कि whenever you come across such a person in life, just cut the cord,
हम्म हाँ, एंड आस्क क्वेश्चंस।
ask, सवाल पूछो, सवाल पूछने में गायब हो जाएंगे वो।
सब गायब हो जाते हैं, बड़े बड़े लोग गायब हो जाते हैं जिनको जो किसी फाउंडेशन पे नहीं बैठे होते।
बिल्कुल। So that, that was another episode of, uh, The Fourth Dimension, and I hope we are making sense.
चलो, that's great, या touch the dimension. I hope so too. <laughs>
Okay, people, bye-bye.